हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत good morning, very very good morning और बहुत बहुत स्वागत है आपका आइस क्यूब एजुकेशन प्लेटफॉर्म पर। गाइस यहाँ पर हम देख रहे हैं सेट वाइज हम सेट चला रहे हैं, ठीक है। तो हमारी सेट वाइज क्लास चल रही है। हम इससे पहले पंद्रह सेट्स को देख चुके हैं, ठीक है। हम हर सेट में कितने आपके फिफ्टी क्वेश्चंस को देखते हैं। गाइस कितने देखते हैं? फिफ्टी क्वेश्चंस को कवर करते हैं। आज है हमारा सेट नंबर सिक्सटीन, ओके। तो सभी बच्चे क्लास में आएंगे जल्दी से और सेशन को लाइक कर लेंगे, शेयर करेंगे, ठीक है। और जो भी नए हैं वो सेशन को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को यहाँ से प्रेस कर लेंगे, ठीक है गाइस। तो चलते हैं आगे। आपके किसी भी एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो सुबह मेरा कहना है कि चाय की चुस्की से, चाय की चुस्की के साथ ये पचास क्वेश्चन जरूर अटेंड करें, जिससे जो भी एग्जाम होगा, एग्जाम के आते आते बड़ी ही अच्छी तैयारी आपकी हो जाएगी, ठीक है। तो गाइस पीडीएफ के लिए टेलीग्राम ग्रुप, ठीक है, और व्हाट्सअप किसी भी क्वेरी के लिए, और इस पे पीडीएफ व्हाट्सअप पे भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ज्वाइन करेंगे आप लोग। चलिए तो देखते हैं गाइस, फर्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है? इनमें से कौन विभाजन के बारे में प्रसिद्ध आख्यान the other side of silence का लेखक है, ठीक है। तो गाइस एक बुक है, यहाँ पे पूछा जा रहा है क्या नाम है उसका, the other side of silence, ठीक है। ये विभाजन के बारे में लिखी गई पुस्तक है, उसके बारे में इसमें चर्चा की गई है। तो इसके लेखक पूछा जा रहा है my dear कि इसके लेखक कौन है। तो कौन है गाइस इसके लेखक है? उर्वशी बुटालिया, ठीक है। ऑप्शन बी होगा उर्वशी बुटालिया इसकी लेखक है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। उच्चतादर्शी वक्र तैयार करने के लिए आमतौर पर किस प्रकार के डाटा का उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो उच्चतादर्शी वक्र तैयार करने के लिए किस प्रकार के जो है डाटा का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो ये बताना है आपको तो किस प्रकार का। तो वैसे ये उच्चतादर्शी वक्र क्या होता है? ये होता है जैसे मान लीजिए ये आपका समुद्र है, तो समुद्र से जो ऊंचाई को दो, समुद्र से मान लीजिए एक पॉइंट यहाँ है, एक पॉइंट यहाँ है, एक पॉइंट यहाँ है, ठीक है। समुद्र से जो भूमि की स्थल की जो ऊंचाई है, ठीक है, समुद्र तल से जो उसकी ऊंचाई नापी जाती है, तो उसको मिलाने वाली दो बिंदु हैं, ठीक है, दो बिंदु हैं। मान लीजिए समुद्र है, यहाँ से मान लीजिए यहाँ पे कोई पहाड़ी है और यहाँ पे कोई भूमि स्थल है, तो इन दोनों को स्थानों को मिलाने वाली बिंदु हैं, या इन दोनों स्थानों को मिलाने वाली बिंदु हैं, ठीक है। इस तरीके से क्या है, ये उच्चता मापी जो है वक्र होता है, इसे उच्चता मापी वक्र कहते हैं, ठीक है। तो इसका पूछा जा रहा है कि इसे तैयार करने के लिए किस डाटा का प्रयोग होता है, ठीक है। तो किस डाटा का होता है, तो ये संचयी डाटा, क्या होता है गाइस, संचयी डाटा का उपयोग होता है, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से कौन सी नदी महाराष्ट्र से निकलती है? तो गाइस यहाँ पे महाराष्ट्र से पूछ रहे हैं कौन सी नदी निकलती है। रिवर सिस्टम करा चुके हैं, प्लेलिस्ट में जाके देख लेंगे, तीन पार्ट में आपको इंडियन रिवर सिस्टम कराया है, ठीक है। चलिए तो कौन सी नदी निकलती है गाइस? तो महाराष्ट्र से तो निकलती है आपकी गोदावरी, ऑप्शन सी होगा, गोदावरी निकलती है आपकी महाराष्ट्र से। बाकी आपकी नर्मदा निकलती है गाइस एमपी मध्य प्रदेश से, ठीक है, एमपी मध्य प्रदेश से निकलती है आपकी अमरकंटक की पहाड़ियों से, ठीक है। ताप्ती, ताप्ती और महानदी, ठीक है, ताप्ती भी आपकी एमपी से ही निकलती है और महानदी आपकी छत्तीसगढ़ से निकलती है, छत्तीसगढ़ के रायपुर, ठीक है, रायपुर से छत्तीसगढ़ से निकलती है, तो इसको याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, देवसा दर्रा भारत के निम्न में से किस राज्य में स्थित है? ठीक है, तो देवसा दर्रा, ठीक है, देवसा पास भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसमें स्थित है? तो गाइस पासेस पे भी आपको क्लास करा चुके हैं, मुझे नहीं लगता जो क्वेश्चन आते हैं ना वहाँ से आपका गलत होना चाहिए। जिसने भी मेरी प्लेलिस्ट करी है जाके स्टैटिक जीके वाली और ज्योग्राफी वाली, ठीक है, तो ज्योग्राफी का गलत नहीं होगा, ठीक है, तो सारे वहाँ पे मैंने करा रखे हैं, तो गलत नहीं होना चाहिए। तो ये पूछा जा रहा है किस राज्य में है, ठीक है, तो ये किस में है गाइस? ये है हिमाचल प्रदेश में। वहाँ पर चुन चुन के एक एक दर्रा एक एक पास आपको कराया गया है, मेरी क्लास में आप जाके देख लेंगे, ठीक है। तो किस में है? हिमाचल प्रदेश में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के निम्नलिखित अधिवेशनों में से किसमें राष्ट्रीय एकता का प्रस्ताव पारित किया गया? ठीक है, तो राष्ट्रीय एकता का प्रस्ताव पूछा जा रहा है गाइस कि जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थी उसके किस अधिवेशन में राष्ट्रीय एकता का प्रस्ताव पारित किया गया, ठीक है, ये पूछा जा रहा है। तो किसमें गाइस? ये था आपका लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस, ठीक है, लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस में आपका राष्ट्रीय एकता का प्रस्ताव पारित किया गया और इसके अध्यक्ष कौन थे? ठीक है, हम अध्यक्ष देखें इस अधिवेशन के तो कौन थे गाइस? कौन थे? जवाहरलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू इसकी अध्यक्षता कर रहे थे, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं, याद रखेंगे। और इसी अधिवेशन में माई माय डियर क्या किया था? पूर्ण स्वराज, पूर्ण स्वराज को भारत ने अपना लक्ष्य घोषित किया था। तो ध्यान रखेंगे, बहुत क्वेश्चन बनते हैं यहाँ से कि पूर्ण स्वराज को अपना लक्ष्य भारत ने कब घोषित किया था, तो यही लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस में ही घोषित किया था, ठीक है। अध्यक्षता कौन कर रहे थे? जवाहरलाल नेहरू कर रहे थे। हुआ कहाँ था? लाहौर, नाम से ही पता है, लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उन्नीस सौ उनतीस, और इसी में आपका राष्ट्रीय एकता का प्रस्ताव पारित हुआ था, ठीक है। चलिए याद रखेंगे इसे। नेक्स्ट है हमारा सिक्स क्वेश्चन, तहकीक हिंद को विदेशी यात्री अल बरूनी ने लिखा था, वह एक डैश विद्वान था, ठीक है। तो गाइस कौन सी तहकीक ए हिंद, तहकीक ए हिंद एक बुक है, इसको एक विदेशी यात्री अल बरूनी, ठीक है, अल बरूनी ने लिखा था, यह एक विद्वान था, ठीक है। तो यह एक विद्वान था, यहाँ पे लैंग्वेजेस दे रखी हैं, मतलब कहाँ का विद्वान था, लैंग्वेजेस या आप मतलब देश मान सकते हैं। तो कहाँ का था? फारसी यानी फारस का था, मोरक्को वासी था, यूरोपीय था, चीनी था, ठीक है। तो जो अल बरूनी था गाइस वो कौन था? फारसी था, ठीक है। अल बरूनी एक फारसी विद्वान था जिसने तहकीक ए हिंद लिखी थी, ठीक है। तो इसको याद रखेंगे, अल बरूनी एक फारसी विद्वान था, फारस से आया हुआ था, ठीक है। चलिए, दिनेश ने हाल ही में एक नदी का दौरा किया था जो दो बार कर्क रेखा को पार करती है, उसने निम्न में से किस नदी का दौरा किया? <laughs> मैं सोची ये रीजनिंग का क्वेश्चन डाल दिया है इसमें, है ना, कुछ ऐसी लैंग्वेज है, मैंने इस क्वेश्चन को पहले पढ़ा ना तो मुझे लगा था रीजनिंग का क्वेश्चन है। चलिए तो देखते हैं भाई, लेकिन इस टाइप के क्वेश्चन बड़े मज़ेदार होते हैं। दिनेश ने हाल ही में एक नदी का दौरा किया था जो दो बार, क्या गाइस, दो बार कर्क रेखा को पार करती है या कहीं कहीं काटती है, ठीक है, काटती है भी लिखे, लिखा होगा तो एक ही बात है। उसने निम्न में से किस नदी का दौरा किया, ठीक है, तो इनमें से किस नदी का दौरा किया। गाइस पहली बार तो ये बता दें कर्क रेखा की बात हो रही है तो कर्क रेखा हमारे भारत को भी दो बराबर भागों में बांटती है, ठीक है, भारत से भी बीचों बीच से निकलती है कर्क रेखा और दो बराबर भागों में बांटती है। अब ये आपका क्वेश्चन है, ठीक है, ये आपका क्वेश्चन है, कमेंट बॉक्स में बताना है। आपको पता है मैं आपको क्वेश्चन देती हूँ, तो आज ये पहला क्वेश्चन है, सातवें नंबर पे आ गए हैं, अभी तक नहीं पूछा। तो कितने राज्यों से होकर गुजरती है भारत के कर्क रेखा, ठीक है, कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है। तो गाइस ये किस नदी की बात हो रही है यहाँ पर, ये माही नदी, ठीक है, ये माही नदी की बात हो रही है। ओके, ये क्या है, कर्क रेखा को दो बार काटती है। जिस तरीके से देखिए ये कर्क रेखा भारत को बीचों बीच में जाती है तो ये माही नदी गाइस ऐसे आती है और इस तरीके से ऐसे मुड़ जाती है। तो अब ये देखिए दो बार कटना हो गया ना, एक बार ये ऐसे गई कर्क रेखा को काटते हुए यहाँ पे इसने काटा, एक बार नीचे आई ऐसे काटते हुए तो यहाँ पे काटा। तो my dear इसी को कहते हैं दो बार काटना, ठीक है। तो याद रखेंगे कर्क रेखा को दो बार कौन सी नदी काटती है, माही नदी काटती है। ओके चलिए देखते हैं पिछवाई पेंटिंग कौन सी शैली से संबंधित है। तो गाइस यहाँ पे एक पेंटिंग है पिछवाई, ठीक है, पिछवाई पेंटिंग कौन सी शैली से संबंधित है। यहाँ पर ऑप्शन दे रखे हैं आपको, चार शैलियां दे रखी हैं, किशनगढ़ शैली, मारवाड़ शैली, शेखा बाटी शैली और नाथ द्वारा शैली, ठीक है। तो पिछवाई पेंटिंग किस शैली से संबंधित है, तो ये आपकी नाथ द्वारा शैली से संबंधित है पिछवाई पेंटिंग। ओके याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, पूछा गया क्वेश्चन है, कभी भी रिपीट हो सकता है दोबारा, तो याद रखेंगे। चलिए नाइन क्वेश्चन है, असोला भट्टी वन्य जीव अभ्यारण्य को उसका नाम दिल्ली एनसीआर में डैश के निकटवर्ती असोला गांव से प्राप्त हुआ है, ठीक है। तो असोला भट्टी वन्य जीव अभ्यारण्य, पहले तो नाम याद रखेंगे कि क्या नाम है अभ्यारण्य का, असोला भट्टी वन्य जीव अभ्यारण्य, ठीक है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, उसका नाम दिल्ली के एनसीआर में डैश के निकटवर्ती असोला गांव से प्राप्त हुआ है, ठीक है। तो एनसीआर में किसके निकटवर्ती, तो क्या है गाइस ये तुगलकाबाद, ठीक है, तुगलकाबाद के पास एक गांव है असोला, उसी के नाम पर इसका असोला भट्टी जो है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी नाम रखा गया है, ठीक है। तो इसे याद रखेंगे कहाँ पर है ये, न्यू दिल्ली के मतलब दिल्ली के निकट एनसीआर में है, ठीक है, एनसीआर में है, दिल्ली में नहीं, एनसीआर रीजन में कहेंगे, ठीक है, तो इसे याद रखेंगे। ओके चलिए नेक्स्ट देखते हैं दसवां क्वेश्चन, अंगोला के सबसे लंबे समय तक कार्यरत राष्ट्रपति डैश का जुलाई 2022 में निधन हो गया। तो गाइस जिनके निधन होते हैं या नए राष्ट्रपति चुने जाते हैं, यहाँ से भी क्वेश्चन बनते हैं। तो गाइस अंगोला के राष्ट्रपति हैं, ठीक है, इनका निधन हो गया है जुलाई 2022 में, ठीक है। तो इनका नाम पूछा जा रहा है, अंगोला के सबसे लंबे समय तक कार्यरत रहे थे, इसीलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि सबसे लंबे समय तक वहाँ के राष्ट्रपति रहे थे। तो गाइस कौन है ये, जोस एडुआर्डो डॉस सेंट टोस, ठीक है, जोस एडुआर्डो डोस सैंटोस वहाँ के राष्ट्रपति थे अंगोला के, जो कि सबसे लंबे समय तक वहाँ पर राष्ट्रपति रहे, प्रेसिडेंट रहे, और इनका हाल ही में निधन हो गया। चलिए तो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आपका ऐप है, इसको याद से डाउनलोड कर लेंगे। निम्न में से कौन भारत की पहली महिला चिकित्सक थी? तो गाइस वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, भारत की पहली महिला चिकित्सक थी, ठीक है, तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे अच्छी तरीके से याद करेंगे, अच्छे से नोट करेंगे। तो कौन थी गाइस? आनंदी बाई जोशी, ठीक है, आनंदी बाई जोशी भारत की पहली महिला चिकित्सक थी। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ट्वेल्थ, निम्न में से किस भारतीय राज्य की सीमाएं चीन से नहीं लगती? ठीक है, तो किस भारतीय राज्य की सीमाएं चीन से नहीं लगती, ये पूछा जा रहा है। तो गाइस किसकी नहीं लगती? देखिए हिमाचल प्रदेश की लगती है, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश की भी लगती है, सिक्किम की भी लगती है, बिहार की नहीं लगती, तो ऑप्शन बी होगा, ठीक है, बिहार चीन से सीमा साझा नहीं करता। नेक्स्ट है हमारा थर्टीन क्वेश्चन, राजस्थान के किस जिले की स्वाति शर्मा को विश्व व्यापार संगठन में विधि अधिकारी नियुक्त किया गया है गाइस? तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन यानी डब्ल्यूटीओ, डब्ल्यूटीओ में क्या विधि अधिकारी, ठीक है, विधि अधिकारी आपका कानूनी अधिकारी नियुक्त किया गया है, राजस्थान की है स्वाति शर्मा, ठीक है, इनको विधि अधिकारी डब्ल्यूटीओ में नियुक्त किया गया है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस। तो ये किस की है? ये झुंझुनू जिला, राजस्थान का झुंझुनू जिले की रहने वाली है स्वाति शर्मा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हड़प नीति का सिद्धांत भारत के किस गवर्नर जनरल से संबंधित है? तो गाइस हड़प की नीति, ठीक है, हड़प की नीति का सिद्धांत पूछा जा रहा है किस गवर्नर जनरल से संबंधित है। ओके, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स, ठीक है, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स की जो थ्योरी है हड़प की नीति, ठीक है, इसको व्यपगत का सिद्धांत एक और नाम से जाना जाता है इसको, क्या? व्यपगत, व्यपगत का सिद्धांत, ठीक है, व्यपगत के सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है। ये किस गवर्नर जनरल से संबंधित है गाइस? तो बड़ा ही फेमस सा गवर्नर जनरल है, ठीक है, कौन है? लॉर्ड डलहौजी, ठीक है, लॉर्ड डलहौजी है, जिसका कार्यकाल क्या है? 1848 से लेकर अठारह सौ छप्पन, ठीक है, 48 से छप्पन तक इसका कार्यकाल रहा डलहौजी का, ठीक है। और इसी के समय में आपकी क्या है? रेलवे सेवा, रेलवे सेवा शुरू की गई इसी के समय में, कब? 1853 में, ठीक है, 1853 में इसी के समय में रेलवे सेवा शुरू होती है, इसी के समय में आपकी डाक सेवा शुरू होती है, इसी के समय में आपके कम्युनिकेशन के जो भी काम है संचार से रिलेटेड वो सारे काम इसी के समय में स्टार्ट होते हैं, ठीक है। तो डलहौजी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि इसके समय में ऐसे बहुत सारे काम हुए थे, ठीक है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, वर्तमान में डीआरडीओ के अध्यक्ष कौन है? तो गाइस डीआरडीओ, डीआरडी को अध्यक्ष पूछा जा रहा है, इसके अध्यक्ष कौन है प्रेजेंट में? तो कौन है? Doctor Samir V Kamat, doctor Samir V Kamat, option A होगा, ये डीआरडीओ के अध्यक्ष हैं वर्तमान में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी पीटी उषा की आत्मकथा है? तो गाइस किसकी? पीटी उषा, ठीक है।
पीटी उषा की आत्मकथा है निम्न में से कौन सी? तो कौन सी है गाइस? ये है गोल्डन गर्ल, ठीक है। गोल्डन गर्ल के नाम से पीटी उषा की आत्मकथा है, तो इसको याद रखेंगे, वी वी आई लगाएंगे इस पर, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। पीटी उषा की आत्मकथा है गोल्डन गर्ल। चलिए नेक्स्ट देखते हैं सत्रहवां क्वेश्चन, नूर सुल्तान किसकी राजधानी है गाइस? नूर सुल्तान, नूर सुल्तान कहीं कहीं नूर, नूर सुल्तान भी होता है, तो याद रखेंगे ज़्यादातर आपको नूर सुल्तान ही मिलेगा, ठीक है। तो किसकी कैपिटल है गाइस, किसकी है? कजाकिस्तान की, ठीक है। कजाकिस्तान की कैपिटल है नूर सुल्तान, तो याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा एटीन, निम्न में से कौन वह महिला श्रमिक नेता नहीं है जिन्होंने 1920 के दशक में हड़तालों में श्रमिकों को संगठित किए, संगठित किया, ठीक है। तो महिला श्रमिक नहीं है जिन्होंने क्या किया था 1920 के दशक में हड़तालों में श्रमिकों को संगठित किया था, ठीक है। तो पूछा जा रहा है कि यहाँ पर महिलाएं दे रखी हैं चार, इनमें से कौन सी वह महिला श्रमिक नहीं है जिसने 1920 के समय, 1920 के समय जो हड़तालें हो रही थी या जो आंदोलन हो रहे थे वहाँ पर श्रमिकों को गठित किया था, ठीक है। तो इनमें से कौन सी महिला नहीं है गाइस, कौन सी नहीं है? सरला देवी चौधरानी। सरला देवी चौधरानी पहले तो ऑप्शन ए होगा, बाकी उषाबाई डांगे, प्रभावती देवी, अनसुआ, अन, अनसुआ बहन, ठीक है, इन सभी ने क्या किया था यहाँ पर हड़तालों में श्रमिकों को संगठित किया था, ठीक है, तो याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, निम्न में से किसने कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की थी? गाइस ये जो महिलाएं हैं ना, इनसे क्वेश्चन बनता है गाइस, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है तो इसको याद रखेंगे। और महि-, ये जो महिलाएं गिनी चुनी महिलाएं हैं कुछ, है ना, क्रांतिकारी महिलाएं, इनके नाम थोड़ा सा याद रखेंगे, ठीक है, क्योंकि इनके नामों से आजकल ट्रेंड चेंज हो रहा है, क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो जो भी महिलाएं हैं हमारी, तीन तो कांग्रेस की अध्यक्षता करने वाली महिलाएं हैं ना, और ये कुछ ऐसी हमारी स्वतंत्रता सेनानी महिलाएं हैं, इनके नाम थोड़ा सा याद कर लेंगे, ज़्यादा नहीं है, मुश्किल से दस बारह जो है फीमेल होंगी, इनके नामों को एक लिस्ट एक पेपर पे लिख लेंगे ताकि अगर कभी भी इनसे क्वेश्चन बनता है तो आपका गलत ना हो, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसने कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की? गाइस बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, तो बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। पहली बार तो फोर्ट विलियम कॉलेज कहाँ पर है? कोलकाता में है, ठीक है। किसने स्थापना की इसकी? तो किसने की गाइस? लॉर्ड वेलेजली, ठीक है। लॉर्ड वेलेजली ने कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की, ओके, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए, भारत संयुक्त राष्ट्र में किस वर्ष में सम्मिलित हुआ? तो गाइस भारत ने संयुक्त राष्ट्र की सदस्यता कब हासिल की, ठीक है, किस वर्ष सम्मिलित हुआ भारत संयुक्त राष्ट्र संघ में, ठीक है। तो कब गाइस? 1945 में। कब? 1945 में भारत ने संयुक्त राष्ट्र की सदस्यता हासिल की। गाइस ये वही समय जब द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा था, ठीक है। 46 46 में द्वितीय विश्व युद्ध खत्म होता है 1946 में और भारत 1945 में इसका सदस्य बन जाता है। गाइस तो यहाँ से क्वेश्चन काफ़ी बनता है कि क्या संयुक्त राष्ट्र संघ में भारत द्वितीय विश्व युद्ध के पहले शामिल हुआ था या बाद में, ठीक है? तो इस टाइप से याद रखेंगे, पहले ही शामिल हो गया था। चलिए तो गाइस ये आपका ऐप है, इसको यहाँ से डाउनलोड करते जाएंगे। किस प्रकार की कृषि को स्लैश और वर्ण कृषि कहा जाता है, ठीक है? स्लैश और वर्ण कृषि कहा जाता है किस प्रकार की कृषि को, तो किसको कहा जाता है गाइस? आदिम निर्वाह कृषि, ओके? आदिम निर्वाह कृषि को स्लैश एंड वर्ण कृषि कहा जाता है, ओके? इसे याद रखेंगे, स्लैश एंड वर्ण कृषि। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्न में से किस भारतीय राजनेता ने प्राइड प्रेजुडिस एंड पंडित्री नामक पुस्तक लिखी? प्राइड प्रेजुडिस एंड पंडित्री नामक पुस्तक लिखी, ठीक है? कौन सा भारतीय नेता था? तो किसने गाइस? ये शशि थरूर, ठीक है? इंपॉर्टेंट है शशि थरूर की अक्सर पुस्तकें एग्जाम में पूछ ली जाती हैं, तो इंपॉर्टेंट है। कौन सी? प्राइड प्रेजुडिस एंड पंडित्री पुस्तक लिखी किसने? शशि थरूर ने। चलिए, निम्न में से किस चक्रवात को समुद्र पर जल स्तंभ कहते हैं? किस चक्रवात को, ठीक है, किस साइक्लोन को समुद्र पर जल स्तंभ कहते हैं? जल स्तंभ कहते हैं, ठीक है? तो किस चक्रवात को कहते हैं गाइस? तो किसको? ये है आपका टोर्नेडो, ओके? टोर्नेडो जो आपका साइक्लोन है उसको समुद्र के ऊपर जल स्तंभ कहा जाता है, ठीक है? तो इसे याद रखेंगे टोर्नेडो। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से इंडिया ग्रोज एट नाइट के लेखक कौन है? इंडिया ग्रोज एट नाइट के लेखक पूछा जा रहा है गाइस, ऑथर राइटर उसके कौन है, ठीक है? तो कौन है India, India grows at night? तो ये गुरचरण दास, गुरचरण दास जो है इसके लेखक हैं इंडिया ग्रोज एट नाइट के, ओके? नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 25, मलेशिया की मुद्रा क्या है? मलेशिया की करेंसी क्या है, ठीक है? तो ये पूछा जा रहा है मलेशिया की करेंसी क्या है। मलेशिया एक आपका साउथ ईस्ट एशियन देश है, कंट्री है, ठीक है? तो इसकी करेंसी क्या है? ये है मलेशियाई रिंगित। तो नाम से ही पता चल रहा है मलेशियाई रिंगित, लेकिन मलेशिया मलेशिया तो सब में ही है, बस यहाँ पर पीछे का शब्द थोड़ा सा याद रखना है रिंगित, ठीक है? रिंगित याद रखना है, बाकी मलेशिया उसके नाम से ही है। चलिए, अगर क्वेश्चन इस तरीके से आपको दे दिया जाए तो सोचो क्या होगा आपका, है ना? तो याद रखेंगे इसको। सामाजिक विषयों पर आधारित एक लोक नृत्य का नाम बताइए, इसकी दो मुख्य परंपराएं हैं, हाथरस परंपरा और कानपुर परंपरा। तो गाइस दो नृत्य हैं, मतलब यहाँ पे क्या पूछा रहा है, सामायिक विषयों पर आधारित, सामाजिक विषयों पर आधारित लोक नृत्य, ठीक है? एक लोक नृत्य है आपका फोक डांस, उसका नाम पूछा जा रहा है, इसकी दो मुख्य परंपराएं हैं, ठीक है? दो परंपराएं हैं, कौन कौन सी? एक तो हाथरस परंपरा, दूसरी कानपुर परंपरा, ठीक है?
हाथरस हाथरस परंपरा या कानपुर परंपरा, ठीक है। तो ये कौन सी दो परम मतलब ये कौन सा लोक नृत्य है ये पूछा जा रहा है, ठीक है। तो कौन सा है गाइस ये? नौटंकी, ठीक है। ये क्या है? नौटंकी है जो आपका कहाँ पर गाइस? ये उत्तर प्रदेश, ठीक है। पूछा जाए किस राज्य में होता है तो उत्तर प्रदेश में होता है नौटंकी, ठीक है। इसकी दो धाराएं हैं, कौन कौन सी? हाथरस परंपरा और कानपुर परंपरा, ओके। याद रखेंगे, फोक डांस पे क्लास करा चुके हैं, क्लासिकल डांस पे क्लास क्लास करा चुके हैं, जाके प्लेलिस्ट में देख लेंगे। चलिए, जापान की राजधानी क्या है? तो गाइस इसका मुझे नहीं लगता सब किसी को नहीं पता होगा, ज़्यादा सबको पता ही होगा, तो टोक्यो, ठीक है। जापान की कैपिटल टोक्यो है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारा, ऑस्ट्रेलिया में ग्रेट ऑर्टिसियन बेसिन का प्रमुख भाग कहाँ स्थित है? तो गाइस कहाँ पर? ऑस्ट्रेलिया में ग्रेट ऑर्टिसियन बेसिन, ठीक है, इसका प्रमुख भाग भाग जो है कहाँ पर स्थित है, ठीक है। तो कहाँ पर है? तो ऑस्ट्रेलिया में। पहली बार तो ये याद रखेंगे, ग्रेट ऑर्टिसियन बेसिन का भाग पूछा जा रहा है, ठीक है। तो कहाँ पर है ये? क्वींसलैंड, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया में एक जगह है क्वींसलैंड, वहाँ पर इसका प्रमुख भाग यानी इसका जो मेन पार्ट है वो स्थित है, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सुब्रतो कप किस खेल से संबंधित है? तो गाइस हमारे क्वेश्चंस में एक कप से, ट्रॉफी से रिलेटेड भी आता है, तो ये किस खेल से संबंधित है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आता है रोज, तो किससे है? फुटबॉल, ठीक है। ऑप्शन ए होगा सुब्रतो कप फुटबॉल से संबंधित है, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं गाइस, 2023 में आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो गाइस 2023 में आईसीसी आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप की मेजबानी होस्टिंग कौन सा देश करेगा, ये पूछा जा रहा है। तो गाइस कौन सा देश करेगा? ये हमारा प्यारा भारत, हमारी जान भारत ही इसकी मेजबानी, इसकी होस्टिंग करेगा, इसीलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो स्टार लगा लेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत के विश्व स्तर पर प्रशंसित संगीतकार रिकी केज ने निम्न में से किस योगदान के लिए 57वां यानी सत्तावनवां ग्रेमी पुरस्कार जीता? ठीक है, सत्तावनवां ग्रेमी पुरस्कार जीता किसने? संगीतकार हैं रिकी केज ने, ठीक है। तो पूछा जा रहा है भारत के विश्व स्तर पर प्रशंसित, तो ये अपने भारत के हैं, याद रखना है, कभी क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि रिक्की केज किस देश के हैं, तो ये भारत के हैं। इन्होंने कौन सा पुरस्कार जीता है? तो इन्होंने 57 पुरस्कार जीता है, ठीक है। ये पूछा जा रहा है किस योगदान के लिए, ठीक है, किस योगदान के लिए, तो किसके लिए गाइस? ये संसार की हवाएं, ठीक है, संसार की हवाओं के लिए इन्होंने जो है ये पुरस्कार जीता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, भारत में राष्ट्रीय समुद्री दिवस कब मनाया जाता है? ठीक है, भारत में राष्ट्रीय समुद्री दिवस, ओके, कब मनाया जाता है? तो आपके चार ऑप्शन हैं, तो ये बताना है, तो क्या होगा? ऑप्शन ए होगा अप्रैल में, ठीक है, राष्ट्रीय समुद्री दिवस 5 अप्रैल को मनाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारा, निम्न में से कौन सा आयोग केंद्र राज्य संबंधों पर गौर करने के लिए नहीं बनाया गया? गाइस तो केंद्र राज्य संबंध, ठीक है, सेंटर स्टेट रिलेशनशिप, सेंटर स्टेट रिलेशनशिप पर जो है उसके रिलेशनशिप पर गौर करने के लिए या उसकी अनुशंसाएं करने के लिए कौन सा आयोग नहीं बनाया गया, ये पूछा जा रहा है। यहाँ पे नॉट है गाइस, तो उसे याद रखेंगे। देखिए आपका सरकारी आयोग, ठीक है, इनको आयोगों को याद से लिख लेंगे, नोट कर लेंगे, इंपॉर्टेंट है बहुत ही आयोग, ठीक है। सरकारी आयोग आपका केंद्र राज्य संबंधों के लिए है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, इस पे स्टार लगाएंगे। राजमन्नार आयोग ये भी आपका जो है सेंटर स्टेट रिलेशनशिप के लिए है। एम एम पुंछी आयोग, ठीक है, ये भी आपका जो है केंद्र राज्य संबंधों के लिए है। कौन सा नहीं है तो सोली सोबर आयोग, ठीक है, ये नहीं है आपका ऑप्शन सी, ये आपका सेंटर स्टेट रिलेशनशिप के लिए नहीं है, केंद्र राज्य संबंधों के लिए नहीं है, ठीक है। कौन सा है? सरकारी आयोग, राजमन्नार आयोग, एम एम पुंछी आयोग, ठीक है। तो याद रखेंगे सरकारी या राजमन्नार और पुंछी आयोग, ठीक है, तो इनको याद रखेंगे। यहाँ से बहुत ही बार क्वेश्चन बने हैं तो इसको बहुत अच्छे से याद रखना है। चलिए, निम्न में से किसने 1917 में महिला भारतीय संघ विमेंस इंडिया एसोसिएशन की स्थापना की? कब? 1917 में महिला भारतीय संघ यानी विमेंस इंडिया एसोसिएशन की स्थापना की। गाइस वी वी आई, ठीक है, वी वी आई मतलब मैं तो ये कहूँगी कि वी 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 जितना लगा सकते हो, very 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 important, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है। और एक ऐसा क्वेश्चन है ये my dear जहाँ से बच्चे अक्सर क्वेश्चन गलत करते हैं, ठीक है। बच्चे ऊपर ऊपर के संगठन याद कर लेते हैं, हिंदू स्वराज गांधी जी का है ना, ऊपर ऊपर के कर लेते हैं फॉरवर्ड ब्लॉक, तो इस टाइप के नहीं करते, तो ध्यान रखेंगे क्या है महिला भारतीय संघ, ठीक है। विमेंस इंडियन एसोसिएशन की स्थापना किसने की गाइस? तो ये वही है एनी बेसेंट हैं, जिन्होंने क्या किया था, ये ये क्या है पहली, ये क्या है फर्स्ट विमेन थी जिन्होंने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता की थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष बनने वाली पहली अगर कोई महिला थी तो कौन थी? एनी बेसेंट थी, ठीक है। और पहली भारतीय महिला कौन थी? सरोजनी नायडू थी, क्लास में करा चुकी हूँ। और गाइस इन्होंने कब अध्यक्षता की थी? तो ये 1917 में, ठीक है, 1917 में ही इन्होंने अध्यक्षता की थी कलकत्ता अधिवेशन, ठीक है, कलकत्ता अधिवेशन था, तो याद रखेंगे। और 1917 में ही इन्होंने क्या किया था, महिला भारतीय संघ यानी विमेंस इंडियन एसोसिएशन की स्थापना की थी, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट है, निम्न में से किसने पश्चिमी भारत में विधवा पुनर्विवाह को बढ़ावा देने का प्रयास किया, ठीक है। तो पश्चिमी भारत की बात हो रही है, वेस्ट इंडिया की, तो विधवा पुनर्विवाह को बढ़ावा देने का प्रयास किया, तो किसने किया गाइस? विधवा पुनर्विवाह, ठीक है, मतलब विधवाओं का दोबारा से विवाह होना चाहिए, इसका समर्थन किसने किया, ठीक है, तो किसने किया गाइस? ये है डी के कर्वे, बहुत ही फेमस व्यक्ति हैं, यहाँ से खूब क्वेश्चन पूछे जाते हैं। डी के कर्वे ने पहली बार विधवाओं के लिए वहाँ पे पश्चिमी भारत में, महाराष्ट्र में, मुंबई में इन्होंने एक स्कूल भी खोला पुणे में विधवाओं के लिए, ठीक है। तो वो पहला विधवाओं का स्कूल था, उसे भी याद रखेंगे। क्वेश्चन बनता है कि विधवाओं के लिए पहला स्कूल किसने स्थापित किया, तो डी के कर्वे ने, ठीक है, याद रखेंगे। ये विधवाओं के पुनर्विवाह से संबंधित योगदान किया इन्होंने, इसलिए बहुत फेमस है, ठीक है।
बहुत इन्होंने विधवाओं के लिए बहुत अच्छे अच्छे काम किए, तो इसे याद रखेंगे। गाइस इनके तो योगदान इतने अच्छे थे, लास्ट में इन्होंने क्या किया था, एक विधवा से ही इन्होंने शादी भी की थी, ठीक है। तो इनका जो समाज सुधार था ना, इन्होंने जो विधवाओं के लिए किया था वो सिर्फ और सिर्फ इनकी बातों में नहीं था, ठीक है, इनके सिद्धांतों में नहीं था, इनके व्यवहारिक भी था, इनके व्यवहार में भी था, इसीलिए ये एक विधवा से ही शादी करते हैं। तो बड़े ही अच्छे समाज सुधारक थे डी के कर्वे, महिलाओं के लिए इन्होंने बहुत काम किए। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, जनता पार्टी द्वारा किस पंचवर्षीय योजना को समय से समय से एक वर्ष पूर्व स्थगित कर दिया गया था, ठीक है। तो पूछा जा रहा है किसके, जनता पार्टी द्वारा किस पंचवर्षीय योजना को, जो फाइव ईयर प्लान थे आपके, ठीक है, फाइव ईयर प्लान्स को, ठीक है, उसको समय से पहले ही स्थगित कर दिया किसने, जनता पार्टी ने। पहली बार तो याद रखेंगे, ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि किसने, तो जनता पार्टी थी उस समय, जनता पार्टी ने, तो किसको, ये थी आपकी पांचवी पंचवर्षीय योजना, ठीक है, पांचवी पंचवर्षीय योजना ही थी। और इसी योजना में गाइस एक नारा लगाया गया था, कौन सा, गरीबी हटाओ का नारा, ठीक है। तो मैंने प्लानिंग कमीशन पे आपको जो आपकी फाइव ईयर प्लान्स हैं इन पे मैंने आपको सेशन करा रखा है, आप जाके देख सकते हैं बहुत अच्छे से इनमें क्या क्या इनके लक्ष्य थे, है ना, क्या क्या इनके नारे थे, क्या क्या इनमें कार्य किए गए थे, सारे मैंने आपको उसमें कराया हुआ है। तो इसमें एक बहुत ही फेमस नारा था गाइस, गरीबी हटाओ। पांचवी योजना में क्या था, गरीबी, गरीबी हटाओ। नोट कर लेंगे कहीं भी, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनता है गरीबी हटाओ का नारा। गरीबी हटाओ का नारा इसी में दिया था, वहाँ पे मैंने आपको एक तरीके से याद करवाया था, जो बच्चे मेरे को बोलते थे मैम हमें तो याद ही हो गया। पांचवी पंचवर्षीय योजना है, पांच, कौन सी है, पांचवी। इस तरीके से मुट्ठी बांधने के नारा कैसे लगाते हैं, गरीबी हटाओ, गरीबी हटाओ, है ना। तो इस तरीके से आप कभी नहीं भूलोगे कि कौन ये गरीबी हटाओ का नारा किसने पांचवी पंचवर्षीय योजना में दिया था, और नारा हम इसी तरीके से लगाते हैं, तो कभी भी याद आ जाए पांचवी तो बस गरीबी हटाओ, इस तरीके से याद कर लेना तो याद हो जाएगा इस समय। अब आपका एक क्वेश्चन है, बहुत टाइम से नहीं पूछा गाइस, बहुत ही फेमस, बहुत ही फेमस इस समय कौन थी, एक पीएम थी हमारी, ठीक है, पीएम थी इस समय बहुत ही फेमस, ठीक है। तो उनका नाम कमेंट बॉक्स में बताएंगे और ये भी बताएंगे मुझे कि पांचवी पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल क्या था। ये आपका क्वेश्चन है, बहुत देर से क्लास में सो रहे हो तो जाग जाओ, कार्यकाल बताना है और यहाँ पर कौन थी उस समय हमारी जो है प्रधानमंत्री, ठीक है, आयरन लेडी के नाम से जाना जाता है भाई, तो ये कमेंट बॉक्स में बताना है। चलिए, किस रियासत के खिलाफ अभियान को ऑपरेशन पोलो कूट नाम दिया, ठीक है। तो पूछा जा रहा है कौन सी रियासत थी जिसके खिलाफ एक अभियान चलाया गया था जिसको ऑपरेशन पोलो नाम दिया गया था, ठीक है गाइस। तो ऑपरेशन पोलो नाम दिया गया था किस रियासत को। देखिए गाइस, मैं आपको बताती हूँ, कश्मीर जब भारत आज़ाद हो गया था ना, तो भारत में जो भी देसी रियासतें थीं, ठीक है, जिसने भी हिस्ट्री पढ़ी है बच्चे ने, बता दूं कि भारत की आज़ादी के बाद कुछ ऐसी देसी रियासतें थीं जो भारत में जिनका विलय नहीं हुआ था, जो भारत के साथ मतलब एक नहीं हुई थी। बाकी सारी रियासतें भारत में मर्ज कर ली गई थी, अपने आप ही भारत में आ गई थी कि हाँ हम भारत का ही अभिन्न अंग बनेंगे। लेकिन उस समय कुछ ऐसी देसी रियासतें भी थीं जो अपना शासन स्वतंत्र रूप से चला रही थी। कौन कौन सी थी गाइस? आपका कश्मीर था, आपका जूनागढ़ था, ठीक है, हैदराबाद था, गोवा पे तो मतलब आपका उस समय फ्रांस का ही शासन था। तो गाइस ध्यान रखेंगे ये आपकी ये रियासतें थी, ठीक है। तो इसमें से कश्मीर, कश्मीर को यहाँ से क्वेश्चन बहुत बनते हैं, नोट करेंगे। पहले तो आपका आंसर बता दूं तो ऑपरेशन पोलो के तहत गाइस हैदराबाद, ठीक है, हैदराबाद का अधिग्रहण कर लिया, हैदराबाद को मिला लिया गया ऑपरेशन पोलो की तहत, ठीक है। एक ऑपरेशन चलाया गया था ऑपरेशन पोलो, जिसके तहत हैदराबाद की रियासत को वहाँ के राजा को बोला कि भाई अब भारत में शामिल हो जाओ, मतलब ज़बरदस्ती उनको शामिल कर लिया गया एक तरीके से, ठीक है। चलिए, कश्मीर का जो विलय हुआ था गाइस कैसे हुआ था? विलय पत्र। क्वेश्चन पूछा जाता है, यहाँ से पूछा जाता है सीधा सीधा कि कश्मीर का विलय भारत में कैसे हुआ, तो विलय पत्र के द्वारा, ठीक है। जूनागढ़ का विलय कैसे हुआ, तो यहाँ पे प्रशासकीय कार्रवाई, ठीक है, प्रशासन के द्वारा, ठीक है, प्रशासकीय कार्रवाई द्वारा हुआ। और हैदराबाद का भी विलय क्या है, एक ऑपरेशन चलाया गया, ऑपरेशन पोलो, एक तरीके से प्रशासकीय कार्रवाई, ठीक है, पुलिस कार्रवाई के ही द्वारा हुआ, ऑपरेशन पोलो चलाया गया और विलय कर लिया गया। तो गाइस ध्यान रखना है इनके विलय भारत में कैसे हुए, ठीक है। चलिए, किसी सदस्य की मृत्यु या इस्तीफे से खाली हुए स्थान के लिए जब चुनाव होता है उसे कहते हैं, ठीक है। तो अगर कोई सदस्य है, मंत्रिमंडल का कोई सदस्य है, उसकी मृत्यु हो जाती है या वो इस्तीफा दे देता है, उस कारण एक उसका स्थान खाली हो जाता है, ठीक है। उसके खाली हुए स्थान के लिए जब चुनाव होता है तो उसे कहते हैं, ठीक है, तो उसे क्या कहते हैं, किस नाम से जाने जाते हैं गाइस? यहाँ पे चार नाम दे रखे हैं चुनाव के, तो उसे क्या कहते हैं? उपचुनाव, ठीक है, तो उसे क्या कहा जाता है? उपचुनाव कहा जाता है। पूछा गया क्वेश्चन है तो याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट है हमारा, भारतीय झंडे में चक्र का रंग है, तो हमारा जो इंडियन फ्लैग है उसमें चक्र का रंग क्या है, रंग पूछा जा रहा है गाइस, तो उसमें अशोक चक्र है जिसमें आपकी 24 तीलियां होती हैं, ठीक है, तो वो उसमें का क्या रंग है, तो ये है नीला, ठीक है, अशोक चक्र, उसमें चक्र दे रखा है, उसका रंग है आपका नीला, ठीक है, तो याद रखेंगे। चलिए, भारतीय संविधान के अनुसार डैश द्वारा राज्य व्यवस्थापिका के उच्च सदन का निर्माण या उसे समाप्त द्वारा किया जा सकता है, ठीक है, तो भारतीय संविधान के अनुसार डैश द्वारा राज्य व्यवस्थापिका के उच्च सदन का निर्माण या उसे समाप्त किसके द्वारा किया जा सकता है? तो गाइस उच्च सदन ये क्या, किसकी बात हो रही है? विधान परिषद, राज्यों में जो विधान परिषद होती है, ठीक है, विधान परिषद की बात हो रही है। निम्न सदन कौन सा होता है? विधानसभा, ठीक है, पहले तो दोनों का नाम याद रखेंगे। निम्न, निम्न सदन, निम्न सदन कौन सा है गाइस? तो ये है विधानसभा, सभा, ठीक है। तो पूछा जा रहा है कि जो उच्च सदन है यानी विधान परिषद है, इसका क्या होता है, इसका निर्माण या इसे समाप्त, ठीक है, इसे निर्माण या समाप्त किसके द्वारा किया जाता है, ठीक है। तो ये पूछा जा रहा है, तो किसके द्वारा गाइस, संसद के द्वारा, ठीक है। संसद ही विधान परिषद का निर्माण कर सकती है और उसे समाप्त कर सकती है। ऐसा करने के लिए राज्यों को, मतलब राज्यों की अनुमति, मतलब जो राज्य बनवाना चाहता है अपने राज्य में विधानसभा, तो वो ऐसा प्रस्ताव पारित करता है, संसद को कहता है कि हमें राज्य में विधान परिषद की ज़रूरत है, तो आप इसका निर्माण कर दीजिए, ठीक है। तो इसको समाप्त या निर्माण करने का जो अधिकार है संसद के पास होता है, ठीक है। इसे याद रखेंगे, उच्च सदन यानी विधान परिषद, निम्न सदन यानी विधानसभा, ठीक है। इसी तरीके से लोकसभा राज्यसभा होता है, राज्यसभा यानी उच्च सदन, लोकसभा यानी निम्न सदन, ओके। चलिए, भारतीय संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? तो गाइस संयुक्त अधिवेशन जॉइंट सिटिंग की अध्यक्षता कौन करता है, ठीक है। जॉइंट सिटिंग, पहली बार तो जॉइंट सिटिंग को बुलाता कौन है, संयुक्त अधिवेशन बुलाता कौन है गाइस? तो राष्ट्रपति, ठीक है। राष्ट्रपति बुलाते हैं, किस आर्टिकल में है? तो आर्टिकल 108, ठीक है, आर्टिकल 108 में है। और अध्यक्षता कौन करता है गाइस? तो लोकसभा अध्यक्ष, ठीक है, लोकसभा अध्यक्ष इसकी अध्यक्षता करते हैं। जब किसी भी प्रस्ताव, किसी भी विधेयक पर लोकसभा और राज्यसभा यानी दोनों सदनों में मतभेद हो, मतभेद हो जाता है, ठीक है, तब क्या होता है, राष्ट्रपति जी जॉइंट सिटिंग बुलाते हैं, संयुक्त बैठक बुलाते हैं, जिसकी अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष करता है आर्टिकल 108 में, ठीक है। और ये होता किस विधेयक पे है, ये जॉइंट सिटिंग, या यहाँ से भी गाइस क्वेश्चन पूछा जाता है कि जॉइंट सिटिंग किस विधेयक के ऊपर, तो ध्यान रखना विशेष विधेयक कभी नहीं होता, ये हमेशा साधारण, हमेशा ही साधारण विधेयक, ठीक है, हमेशा ही साधारण विधेयक के ऊपर ही बहस में जॉइंट सिटिंग होती है, ठीक है। कभी विशेष बहुमत नहीं होता। क्वेश्चन में हमेशा ही एग्जामिनर फंसा देता है कि जो जॉइंट सिटिंग होती है, जो संयुक्त अधिवेशन होता है, वह साधारण विधेयक के द्वारा लाया जाता है, साधारण विधेयक पर बहस के लिए, ठीक है, या फिर विशेष बहुमत। तो ध्यान रखेंगे साधारण विधेयक होता है, ठीक है, सामान्य विधेयक। स्टेलर की समुद्री गाय किसके कारण विलुप्त हो गई? स्टेलर की समुद्री गाय किस कारण विलुप्त हो गई? तो गाइस समुद्री गाय ना देखी हो तो एक बार सर्च करके देखेंगे गूगल करके, ठीक है, तो किस कारण विलुप्त हो गई, तो ये अत्यधिक दोहन के कारण, ठीक है, अत्यधिक दोहन के कारण जो है स्टेलर की समुद्री गाय विलुप्त हो गई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, शिक्षा का अधिकार किस मूल अधिकार का घटक है? गाइस शिक्षा का अधिकार, राइट टू एजुकेशन, ठीक है, राइट टू एजुकेशन पूछा जा रहा है कि किस मूल अधिकार का घटक है, ठीक है, तो किसका है गाइस घटक, मतलब किस मूल अधिकार में आता है या किस मूल अधिकार का पार्ट है, तो गाइस स्वतंत्रता का अधिकार, ठीक है, स्वतंत्रता का आर्टिकल स्वतंत्रता का अधिकार आपका जो आता है वो आता है गाइस आपका 19 टू 22, ठीक है। ये आपका 19 से 22 तक आपके स्वतंत्रता के अधिकार हैं, जिसमें आपका शिक्षा का अधिकार किसमें है गाइस, आर्टिकल 21 में आपने सभी ने पढ़ा होगा, आर्टिकल 21 में प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता, ठीक है, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता की चर्चा आर्टिकल 21 में करी गई है। उसी में आर्टिकल 21 ए, आर्टिकल 21 ए में ही आपका शिक्षा का अधिकार जोड़ा गया है, ठीक है। तो उसको याद रखेंगे, शिक्षा का अधिकार आपका एटी सिक्स्थ जो है अमेंडमेंट है, ठीक है, 2002, ठीक है, 2002 में हुआ था। इसके तहत शिक्षा का अधिकार आर्टिकल 21 ए में डाला गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हमारे सौरमंडल में निम्नलिखित में से कौन से ग्रह का समूह पूर्व से पश्चिम की ओर घूमता है, ठीक है। तो हमारे सौरमंडल में पूछा जा रहा है गाइस कौन सा ग्रह पूरब से पश्चिम की ओर घूमता है, ठीक है, पूरब से पश्चिम की ओर गाइस, तो कौन सा है आपका शुक्र और यूरेनस, ठीक है, शुक्र और यूरेनस आपके जो है पूरब से पश्चिम की ओर घूमते हैं, पूरब से पश्चिम की ओर घूमते हैं। और हमारे सारे ग्रह कैसे घूमते हैं, पश्चिम से पूर्व, ठीक है। हमारी पृथ्वी कैसे घूमती है गाइस, हमारी पृथ्वी कैसे घूमती है, पश्चिम से पूर्व, ठीक है। तो याद रखेंगे पश्चिम से पूर्व, और ये दो ग्रह हैं उल्टे घूमते हैं जो पूरब से पश्चिम, ठीक है, पूर्व से पश्चिम, तो इसे याद रखेंगे, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से कौन नूतन जीवी यानी सेनोजोइक शब्द का सही वर्णन करता है? नूतन जीवी यानी सेनोजोइक जो शब्द है उसका सही वर्णन दर्शाता है निम्न में से कौन? तो क्या है गाइस, स्तनधारियों की आयु, ठीक है, जो स्तनधारी थे आपकी उनकी आयु का जो है सही वर्णन करता है आपका सेनोजोइक शब्द, ठीक है, the age of mammals, okay. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारा, निम्न में से किसमें कोई एंजाइम नहीं होता, ठीक है। तो पूछा जा रहा है किसमें कोई भी एंजाइम नहीं होता, ओके, कोई भी एंजाइम किसमें नहीं होता, तो किसमें नहीं होता है ये पित्तरस, ठीक है, पित्तरस में आपका कोई भी एंजाइम नहीं होता, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बारिश की बौछार के बाद एक इंद्रधनुष कहाँ दिखाई देता है? तो गाइस जब बारिश की बौछार होती है तो इंद्रधनुष दिखाई देता है, ये कहाँ दिखाई देता है, ठीक है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं गाइस, इंद्रधनुष कहाँ दिखाई देता है, तो ये सूरज के विपरीत, सूरज के विपरीत दिखाई देता है हमेशा। जैसे मान लो ये पृथ्वी है हमारी, ठीक है, तो अगर सूरज इस साइड से चमक रहा है तो इंद्रधनुष इस साइड बनेगा हमेशा, ठीक है, और अगर सूरज इस साइड से चमक रहा है तो इंद्रधनुष हमेशा इस साइड बनेगा, ठीक है। तो सूरज की अपोजिट डायरेक्शन में ही इंद्रधनुष बनता है बारिश के बाद, ठीक है। और इंद्रधनुष बनने की घटनाएं भी आपको पता होगी, बारिश होने के बाद तुरंत जब धूप निकल जाती है ना, तुरंत धूप निकल जाती है तो छोटी छोटी बौछारें क्या होती हैं गाइस, हवा में रह जाती हैं। उन्हीं बौछारों में क्या है, सूरज की धूप पड़ती है और रिफ्लेक्शन के कारण जो है इंद्रधनुष बनता है, ठीक है। दो प्रकार का बनता है, एक प्राथमिक एक द्वितीय, ठीक है। चलिए, निम्न में से क्या प्रोटीन का स्रोत नहीं है? तो प्रोटीन का स्रोत नहीं है कौन सा, ये पूछा जा रहा है। तो गाइस कौन सा नहीं है, देखिए पहले तो देखते हैं कौन कौन सा है। तो अंडा आपका प्रोटीन का स्रोत है, मांस प्रोटीन का स्रोत है और दूध भी आपका प्रोटीन का स्रोत है, ठीक है। तो खाद्य तेल आपका प्रोटीन का स्रोत नहीं है, तो इसे याद रखेंगे कौन सा नहीं है, खाद्य तेल, ऑप्शन सी आपका प्रोटीन का स्रोत नहीं है। चलिए, उस संरचना का नाम बताइए जो कंकाल प्रणाली का हिस्सा है लेकिन हड्डियां नहीं है। तो गाइस एक ऐसी संरचना है, पूछा जा रहा है उसका नाम बताइए जो कंकाल प्रणाली का तो हिस्सा है, ठीक है, कंकाल प्रणाली का तो हिस्सा है लेकिन हड्डियां नहीं है, ठीक है। कौन सी है भाई, देखिए ये कौन सी है गाइस, ये है आपके दांत, ठीक है, आपके दांत है, ये हमारी कंकाल प्रणाली का तो हिस्सा होता है लेकिन दांत जो है हमारे हड्डियां नहीं होते, ठीक है, तो इसे याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बड़ा ही यूनिक सा क्वेश्चन था तो याद रखेंगे। डैश निम्न में निम्न सूचीबद्ध अम्लों में सबसे कमजोर है, ठीक है, तो दिया जा रहा है कुछ अम्ल दिए हैं, इनमें से सबसे कमज़ोर, ठीक है, सबसे कमज़ोर सबसे नाजुक अम्ल कौन सा है गाइस, कौन सा है, तो एसिटिक एसिड, ठीक है, एसिटिक एसिड सबसे कमज़ोर अम्ल है। बाकी ये सारे के सारे स्ट्रॉन्ग हैं आपके, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल, हाइड्रोफ्लोरिक अम्ल, ये सारे के सारे जो हैं आपके स्ट्रॉन्ग एसिड हैं, बाकी ये स्ट्रॉन्ग नहीं है एसिटिक एसिड, ठीक है, तो इसे याद रखेंगे गाइस। तो यहीं पे होता है आपका सेशन ख़त्म, ओके, यहीं पे सेशन ख़त्म होता है। मिलते हैं शाम को, मेरी नौ बजे क्लास होगी, शाम को नौ बजे वाली क्लास में। जब तक के लिए अपना ध्यान रखेंगे। जय हिंद, जय भारत।